जैहें दोस्तों स्वागत है आज की क्लास और आज की क्लास है हमारी खिवाच्छा प्रदेश की विधान सभाव राजी सभाव और लोग सभाव से जुड़े हुए संबंधित MCQ questions जो कि आपके सामने पहला प्रशन आ चुका है तो पहला प्रशन है MCQs का तो ध्यान से देखें इस question को और लगाएं इस question को पहले का अंसर क्या बनना चाहिए सभी question स्टार्ट करें हिमार्चल प्रदेश की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी बताएं हिमार्चल प्रदेश की पहली महिला अध्यक्ष तो B option शिरीमती विद्या स्टॉक्ष कौन थी शिरीमती विद्या स्टॉक्ष अगला question है आपके सामने हिमार्चल प्रदेश की विद्यान सभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे विद्यान सभा के पहले अध्यक्ष कौन थे ध्यान से अंसर दीजिएगा जी बताएं मैंने आपको ये क्लास जो है वो लगवाई है आपने ध्यान से इसका अंसर देना वेच्ष तो इसका सही अंसर रहेगा वो है C option बिलकुल सही आपका जैवंत राम जैवंत राम बिलकुल सही अंसर है अगला सावाल है शित्र फल के अधार पर सबसे बड़ा विधान सभाशित्र कौन सा है विधान सभाशित्र आपको पता है विधान सभाशित्र के बारे में मैंने बताया है कि नौर का है लाहॉल्स पिती का है घुमारभी का है या भरमौर पांगी का है सभी अपना कॉमेंट करिएगा अंसर सी के साथ जा रहे हैं और बिल्कुल सही आपका अंसर सही है सी लाहौल्स पिती का जो है विधान सवाशित्र जो है वो सबसे बड़ा है संसद के लिए हिमाचल से कितने सदस्य चुने जाते हैं तीन हैं चार है और साथ है कॉमेंट कर सकते हैं आप अपना अंसर चेक कर सकते हैं अपने आंखें बंद करें और चेक करें कि मैं सही हूँ या गलत हूँ तो सही अंसर रहेगा चार के साथ जा रहे हैं मगर टोटल टोटल जो है संसद में जो है वो साथ है कितने हैं साथ है ठीक है जी टोटल साथ है ठीक है जी नेस्ट आरिजल नेक्स रहता है हिमाचल प्रदेश के प्रतम राज्य सभा सदस्य कौन थे राजकुमारी अमरीत कौर चिरन्जी लाल वर्मा रोशन लाल या क्रिशन लाल शर्मा हिमाचल प्रदेश के प्रथम राज्य सभा के स्दसे तो क्रेक्ट अंसर रहेगा B option चिरंजी लाल वर्मा क्या रहेगा चिरंजी लाल वर्मा अगला सवाल हिमाचल प्रदेश विधान सभा के प्रथम सचिव कौन थे प्रथम सचिव विधान सभा के तो correct answer रहेगा वो है N.C. नंदी N.C. नंदी जो है वो इसका सही answer है आपने ध्यान से note करना है और learn करना है अगला है हिमाचप देश का पहला राज्य सभा सदस्य गौन था राज्य सभा का सदस्य तो correct answer रहेगा वो है C. चिरंजी लाल वर्मा इसका सही answer रहेगा next question है सबसे अधिक 15 विधान सभा सीटे किस जिले में है विधान सभा सीटे 15 तो correct answer रहेगा वो है D. option कांगडा की तो कांगडा की जो है वो 15 विधान सभा सीटे है अगला सवाल 1982 में हिमाचर प्रदेश विधान सभा का अध्यक्ष कौन बना विधान सभा का अध्यक्ष कौन बना विध्यक्ष्टोक्स है T.S. नेगी है गंगू राम मुसाफिर या राना उलतार चंद अपना कोमेंट कर सकते हैं आप A option के साथ जा रहे हैं पर correct answer रहेगा T.S. नेगी जो है वो बिलकुल सही answer रहेगा next question आ गया है हिमाचल प्रदेश में रज्य सभा के लिए कितने सदस्य चुने जाते हैं दो चार तीन या साथ sorry पांच पर रहेगा वो है B option तीन कितने चुने जाते हैं तीन next हिमाचल प्रदेश विधान सभा के सदस्यों की संख्या कब 36 से 41 हो गई है यहनी कि 36 होते थे उससे फिर 41 की गई है 61, 63, 67 या 54 में अपना कमेंट करिए answer क्या रहेगा तो correct answer देख लेते हैं वो है D option 1954 में 36 से यह 54 जो हमें 41 की गई थी अगला सवाल हिमाचल प्रदेश में राष्ट पती शासन कब लागू हुआ था यह लगाया गया था राष्ट पती शासन हिमाचल प्रदेश में पहली बार बहुत ही important question है बहुत ही important question है हिमाचल प्रदेश में राष्ट पती शासन कब लागू हुआ था तो correct answer रहेगा वो है C option बिलकुल सही 1992 में 1992 में जो है राष्ट पती शासन लागू हुआ था हिमाचल प्रदेश में next शेतर फल के अधार पर सबसे बड़ा विधान सभाज शेतर कौन सा है सबसे बड़ा विधान सभाज शेतर कौन सा है शेतर फल के अनुसा सभी अपना comment करें answer साथ-साथ में वीडियो को शेयर करना न भूले साथ-साथ में साथ-साथ में शेयर करें कुर्ट अंसर रहेगा वो है D-Option Law Holds Pity कौन सा है? Law Holds Pity Next हिमाचल प्रदेश में पहली विधान सभा किस वर्ष गठित हुई? हिमाचल प्रदेश में पहली विधान सभा कौन से साल में गठित हुई थी? तो कॉर्ट अंसर देख लेते हैं वो है सन 1952 बिल्कुल सही अंसर है सन 1952 52 बहुत ही अच्छा अंसर है अगला सवाल लोग सभा के लिए हिमाचल प्रदेश में से सबसे अधिक छे बार मिरवाचित कौन हुआ है यानि कि छे बार सबसे ज़्यादा जीते हुए हैं वो कौन से ऐसे नेता है जो छे बार हमारे स्टेट पर राज कर चुके है प्रेक्ट अंसर दीजिए बीरभदर है, विक्रम महाजन है या महेश्वर सिंग, या केडी सुल्तान पुरी प्रट अंसर रहेगा वो है हमारे केडी सुल्तान पुरी जो की लोक सभा के लिए जो हैं सबसे अधिक बार जो हैं वो जीत चुके हैं अगला सवाल वर्ष 1925 1925 में वर्तमान, हिमाच्चा प्रदेश, विधान, सभा भवन का जो उदगाटन किया था, वो किस वाइस राय नहीं किया था जल्दी से अंसर करें, लौड रिपन है लौड इर्बिन है, लौड बिलिंक्टन है या लौड अलगिन है सभी अपना अंसर कोमेंट कर सकते हैं वीडियो को शेर करिएगा और साथ में इन कोशन्स को नोट की फॉर्म में भी जरूर क्रिएट करिएगा प्रदेटन से देख लेते हैं वो है, ए अप्शन लौड रीडिंग लौड रीडिंग जो है वो बिलकुल इसका सही अंसर है नेक्स्ट कोशन है कांगडा, मंडी, कुल्लू, चम्बा में क्रम बार कितनी विधान सभा सीटे हैं पहले आपको कांगडा की बतानी है, फिर मंडी की कुल्लू की, फिर चम्बा की विधान सभा सीटे कांगडा की तो 15 हो गई है यह कांगडा की है यह मंडी की है यह कुलू की है और यह चम्बा की है आपने प्रोपर ली याद रखना है कौन सी कहां कहां पर कितनी है याद रखिएगा अगला सवाल शिरी जी एस बाली परिवहन मंत्री बने थे हिमाश्चर प्रदेश विधान सभाव के 2015 तक वो कितनी बार निर्वाचित हुए है कितनी बार निर्वाचित हुए हैं जी एस बाली नगरोटा के रहने वाले हैं तो क्रेक्ट अंसर देख लेते हैं वो है बी आप्शन चार बार निर्वाचित हुए हैं कितनी बार हुए हैं चार बार निर्वाचित हुए हैं अगला सवाल, कांगडा लोकसभाशेत्र में कितनी विधान सभाएं आती हैं, कांगडा लोकसभाशेत्र में, सोला हैं, सत्रा हैं, नौ हैं या दस हैं, कुरेक्ट अंसर क्या रहेगा वो है, बी ऑप्शन सत्रा, सैवन्टीन, अगला सवाल, बीर भद्दर सिंग, हिमाचर प्रदेश में कितनी बार लोकसभाशेत्र के लिए निर्वाशित हुए हैं, कुरेक्ट अंसर रहेगा, वो है डी ऑप्शन, पांच बार, कितनी बार, पांच बार निर्वाशित हुए हैं, तो ये थे हमारे आज के MCQs, तो आपको पसंद आए हों, तो इस वीडियो को शेयर करिएगा, और इनको नोट्स की फॉर्म में जरूर बनाएगा, तब तक लिए अपना खास ख्याल रखिए, जै हिंद, जै हिमाचर अचर्ण!